बच्पन में हम सभी को अंधेरे से डर लगता था आज की यह मूवी उसी डर के बारे में है मूवी का नाम है दबोगी मैन इसे IMPD में 6.1 की रेटिंग मिली है यह मूवी 2 जुन 2023 को इंगलिस लेंगविज में रिलीस की गई है मूवी की सुरवात में हम एक चोटी सी बच्ची को देखते हैं जिसका नाम एनी था तब ही एक Black Shadow घर में इंटर करता है और एनी की तरफ बढ़ने लगता है एनी अपने घर में अकेली थी फिर हम देखते हैं कि वो Black Shadow एनी को माल डालता है यहां से मूवी सिप्ट होती है एक दूसरे घर की और इस घर में वेल अपने दो बेटी सीडी और स्वेर के साथ रहता है वेल की वाइफ हाल ही में गुजर गई है और वो तीनों उसे अब तक भूल नहीं पाए है सीडी अपने ममी को बहुत मिस करती है इसले वो अपने ममी के ट्रेस पहन कर स्कूल जाती है स्कूल में जब वो अपने लोकर का डोर ओपन करती है तो उसके अंदर खराब करड रखा हुआ था और पास से गुजर रही लड़कियों से धका लगकर वो हो उसके ट्रेस में गिर जाता है यहां वेल के पास लेस्टर नाम का एक आदमी आता है उसकी बाते बहुत अजीब सी थी उसने वेल को बताया एक साल के अंदर उसके तीन बच्चे एक के बाद एक करके मारे गए सभी उस पर ही सक कर रहे हैं कि उसने ही अपने तीन बच्चियों को मारा है पर उन्हें एक मॉंस्टर ने मारा है लेस्टर वेल को एक ट्रॉइंग दिखाता है यह ट्रॉइंग उसकी बड़ी बेटी ने बनाया था मरने के पहले वहाँ उसे बताता है इसी एंदेटी ने उसके बच्चों को मारा है और अपना सिकार बनाया है या उन्ही बच्चों को अपना सिखार बनाती है जिनके पैरेंट्स उन पर ध्यान नहीं देते मोवी के स्टार्टिंग में हमने एनी नाम की जिस बच्ची का डेट देखा था वर लेस्टर की ही बेटी थी इस तरह की बातों पर कोई बिस्वास करेगा नहीं इसलिए वेल वहां से बहाना बनाकर दूसरे रूम में जाता है और 911 पर कॉल कर देता है सीडी यहां घर आ चुकी थी उसे घर पर किसी तरह की आवाज आती है और वो क्लोसेट तक जाती है वहां रेट पेंट गिरा हुआ था फिर उसे लेस्टर की देट बोडी दिखती है फिर वहां पर पुलिस आ जाती है और लेस्टर की बोडी को वहां से ले जाती है और इससे सुसाइड मान लिया जाता है सीडी अपने बापा से अपने मम्मी के मौत के बारे में पूछती है तो वो कहता है कि तुम अपने डॉक्टर से से अपके बारे में पूछना डॉक्टर वीलर एक सैकेट्रिस्ट है जहां सीडी और स्वेर अपने सेसन के लिए जाते हैं वहाँ वेल को भी जाना था पर वो कोई सिसन अटेन नहीं करता सीडी अपने मम्मी को बहुत मिस कर रही थी तो वो इंटरनेट की हैल्प से सर्च करती है कि स्पिरिट को कैसे बुलाये जा सकता है तब तक स्वेर भी वहाँ आ जाती है उसका दाट तूटने वाला था वीदी उसके दाट को धागा की एक छोड से बांदेती है और धागे की दुसरे छोड को दरवाजे के हैंडल से बांदेती है वो कहती है कि तीन की काउंट पर वो डॉर लॉक कर देगी जिससे खीच कर स्वेर का दाट पाहर आ जाएगा और काउंट पूरे होने के पहले ही डॉर लॉक हो जाता है स्केली स्वेट प्लेयार नहीं थी उसका दाट खीच कर तूट जाता है वो सीडी पर बहुत कुस्सा कर दिये यहां हम देखते हैं कि जिस धागे से स्वेर का दांद बंधा हुआ था उसे वो ब्लेक सेडो अपनी तरफ खीच लेता है यहां मैं आपको बता दूँ कि यह ब्लेक सेडो बॉकी मैन का है जो लेस्टर के साथ वील के घर में आ गया है और अब वो सेडी और स्वेर को अपना सिकार बनाने वाला है रात में विल स्वेर को सुला रहा होता है स्वेर भी बाकी बच्चियों की तरह अंधेरे से डरती है उसके पास एक बॉल था जो लाइट की तरह काम करता था वो उसे लेकर सोया करती है उसे closet से डर लग रहा होता है फिर विल उसके डर को दूर करने के लिए closet को चेक करता है स्वेर सो जाती है खुश देर भाद उसकी किसी आवाद से नींद खुलती है तो वो देखती है closet का दोर पहले से open होता है और कोई closet से निकल कर उसके बेट के नीचे चला जाता है वो अपने बेट के नीचे देखती है तो वोगे मैन था next day हम देखते हैं कि CD और स्वेर डॉक्टर वीलर के सेसन में जाते हैं जहां डॉक्टर वीलर स्वेर को एक lightning ball देकर कहती है तुम इसमें देखो जब स्वेर उसमें देखती है तो उसे अपने सामने बोगे मैन आता हुआ दिखाई देता है और वो बहुत डर जाती है CD घर में लेस्टर का सामान चेक कर रही होती है जहां उसे लेस्टर के पापा सिवे बाच्चित का रिकॉर्ड मिल जाता है वो उस रिकॉर्ड को सुनती है उसे लेस्टर के सामान में उसके घर का एडरिस भी मिल जाता है और उसे बोगे मैन का ड्रॉइंग भी मिल जाता है तो वो ड्रॉइंग को लेकर स्वेर के पास जाती है और उसे दिखा कर पूसती है तब स्वैर्व से बताती है उसने इसे देखा है पूरी बात की सच्चाई को जानने के लिए सीडी लेस्टर के घर जाती है वहां हर तरप कहंडल जले हुए थे तब हिर दिरे दिरे तुम्हें मार डालता है भोगी मेन को रौश्णी से डर लगता है तब ही वहाँ बोगे मैन आ जाता है, किसी तरह अपना जान बचा कर सीडी वहाँ से भागने में कामियाब हो जाती है यहाँ वेल अपनी वाइप के सारे सामानों को फेक रहा था सीडी ऐसा नहीं जाती थी उसे अपने ममी के सामान में एक लाइटर मिलता है सीडी अपने दोस्तों को हैंग आउट के लिए अपने घर में बुलाती है वो सबी नसे कर रहे होते हैं तबी सीडी को वामिटिंग सी फील होती है और वो बेसिन के पास जाती है उसके मूँ से वही धागा निकलता है जिससे स्वेर की दांत पंधी हुई थी इसके बाद वो एक अंधेरे कमरे में जाती है और दर्वाजा अचानक बाहर से लॉक हो जाता है वो डड़ी हुई थी कि वहाँ बोगी में आ जाता है उसके सोर से उसके दोस्त दर्वाजा खुलने की कोसिस करते हैं जब दर्वाजा खुलता है तो सीडी बाहर आ जाती है और उन सब पर गुसा करने लगती है फिस सभी वहाँ से चले जाते है स्वेर बीडियो गेम खेल रही थी तब ही वहाँ बोगी में आ जाता है वहाँ स्वेर को बहुत मारता है उसकी चीखों को सुनकर वेल भी आ जाता है और बोगी में वहाँ से चला जाता है फिस सब उसे लेकर हॉस्पिटल जाते है वहाँ सीडी को रीटा का कॉल आता है और तो पने रिटा सीडी को बान देती है। रीटा ने उसे अपने सिकार को फसाने के लिए चारा बना कर बुलाया था. अपने बच्चे और पती के मौत का बतला लेने के लिए. वह बूगे मैन को मारना चाहती थी, तबी बूगे मैन भी आ जाता है. सीडी चाती थी कि कैसे भी बोगी मैन खत्म हो जाए वह सीडी को खाने के लिए आगे बरता है तबी रीटा के बच्छाएव में जाल में वह फ़स आता है जिससे की रसी खेच जाती है और फाइरिंग बोगी मैन पर होने लग जाती है रीटा भी उसे सूट करने लगती है इन सब में सीडी खुद को आजात कर चुकी होती है और रीटा के घर से भागती है भागते हुए वो विल को कॉल करती है कि घर पर न आ जाए पर विल को सुन नहीं पाता वो स्वेर को लेकर घर के अंदर पहुँच चुका था यहाँ पर बोगी मैन उन दोनों पर अटेक कर देता है जब सीडी वहाँ पहुँचती है तो उसे स्वेर मिलती है विल का कहीं कोई पता नहीं था स्वेर अपने बोडी में कुछ लाइट्स लपेती हुई थी जिसकी वज़े से वो देख गई थी और बोगी मैन उसके पास नहीं आया था सीडी अपने पापा को खोचते हुए बेसमेंट में पहुच जाती है जहां उसने विल को पकर रखा था बोगी मैन गन की वज़े से पहले से ही खायल था सीडी एक डंडा उठा कर उसे मारने जाती है पर वो डंडा तूट जाता है बोगी मैन सीडी को मारने ही वाला था कि वेल उसे धका देकर सीडी को बचा लेता है तब तक पेपर इस्प्रे लेकर स्वेर भी वहां पे आ जाती है बोगी मैन उसके उपर हामला करने जाता है यहां सीडी को उसकी मम्मी का लाइटर मिल जाता है और वो लाइटर जला देती है और स्प्रे के हेल्प से वो लाइटर की आग बोगी मैन तक पहुँचा देती है बोगी मैन जलने लगता है जब आग कम होने लगती है तो स्वेर उसके उपर पैट्रोल डाल देती है और आग को बढ़ा देती है, इस तरह बोगी मैन उन सब के सामने ही जल कर खत्म हो जाता है मूवी के लास्ट सीन में हम देखते हैं कि विल भी सेसन के लिए डॉक्टर वीलर के पास जाता है वहाँ क्लोजिट में सीडी को बोगी मैन के होने का अहसास होता है पर वो क्लोजेट का डोर क्लोज कर देती है जिससे हमें पता चलता है कि बूगी मिन मरा नहीं है पर उससे वेल की फैमी डड़ेगी नहीं तो वो उन पर हामला नहीं कर सकता यह मुवी स्टेफन किंग की लिखी हुई बूग दा बूगी मैन पर बेस्ट है आई होप आपको यह मुवी बहुत पसंद आई होगी यह मुवी आपको हिंदी में देखने को कब मिलेगी यह तो मैं नहीं कह सकती पर यह मुवी बहुत इंट्रेस्टिंग है इस मुवी के सारे सीन्स को इतने अच्छे तरह से डिस्क्राइब किया गया है और परदे भी दिखाया गया है कि आप सारे ही सीन्स से कनेक्ट हो जाओगे और हर एक सीन्स आपको बहुत इंट्रेस्टिंग कराएगा तो मेरा सजेशन है यह मुवी आप जरूर देखिएगा और अगर आपको मेरी एक्स्प्लेनेशन पसंद आई है वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अप्लोड करूँ तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन जाए थैंक्यू